मेरो आत्मियता आज गर्षन्सार को पांचों चर्चा मां छूं आज इवा को अधारलाई देखने छूं गईको चर्चा मां बालेकाल को अनुकुलता रव युवा को योग गेता माथिच चर्चा भईको थिवा अब आज इवा अवस्था आये कुछ अब उसको आधार देखी नहीं उसको आयाम लाइद देखूं इवा अवस्था आउनु भनेको बाहिरी रूपमा परकिर्तिको दाहित्तो ले अब उचलाई मानव को शुरूप दिनु हो मानव को रूपरेखा दिनु हो मानव को दाईतो सुम्पन हो मानव को रूपरेख रेखा एसोतक जन्मा बाटने आऊंच छ यू भंदा पनी मानव को दाइत्तु सुम्पनु हो यू महत्तुपनु अवोस लाई परकिर्टि ले अवोस को चेतन अधिकता चेतन उचाए जुन्छ इसको लागी परकिर्टिको अफनु भंदा दाइत्तो जुन्छ तेस्पाट अलग दियो वा उसले सुतंत्र छड़े दियो अवो उसले बाल ले निर्भरता सामाना गरुप परदेई अवो उसले बाल ले निर्भरता माँ चाए जो यो बाहिरी आखाले रा भीत्री आखाले उसको चेतन उचाए जुन्छ उसको बाउदीक उचाए जन्छ उसको बाउदीक अधिकता जन्छ अवेसको उपयोग नको लागी वो पोन चाए अवेस परकित्ति जगतले उसलाई पोन सुरूप दियो चाए बाहिरी आखामा इस्त्री उवा परुश कुरू प्रिखा रत्यो दैतो सुम्पियोग अब यो तो साधारण भायो यो सबय में यो बाहिरी भायो यो सुभाविक भायो यो परकित्तिले नहीं गर्यों अब मानव को चाई के अब ब्यक्ति को ब्यक्तित्तो सम्मक यात्रा के अब उह युवा अब उसमा जो डाइट तो आयेको छो जो जिमेवारी आयेको छो जो लक्षे उसले एस जिबन मा आसिल करनो छो जो जिबन उसले भोगनो छो यो देश्चे लाइदेखूं यो लक्षे लाइदेखूं यो मानव को गनतब्य लाइदेखूं रापनो इवा अवस्था को फरपोर उपयोग गरों अब मानिस जन्मनु मा कारण छो ओ अघिलो जन्ममा मा मानिसको उत्च चेतना समगएको थेना रोष को निवन चेतन इस्तर कहां थियो यही इस्तर अनुसार को आधार छाई यहां अब इस आधार लाइद देखाऊं उँ जन्मीनु परने कारण का यहां कमजोरी हरू छन उँ अयोग्य भायरने फेरी जन्मी एको हो फेरी एसुत योग्य पनी सुईच्छीक जन्मन लियर आउँ छा उसको लाइगी युद चिंता को बिशय होई ना सभाविक रूपले जाने छा रो उसको योग्यता जुन हो यही अनुसार उसले जस्तु सुके परिश्टिती भाय पनी उसले लक्षे भेटाउने नहीछ युद उस्तर को मानिस को वा इसुरी अनुभाव थोरे भाय को युद जन्मा भन्दा अगिलो जन्मा मा उसको लागी तो युद चिंता को बिशय होई ना उसले सुभाविक ग्रुप ल्यांपनों गन्तव विपहिचान गरनेचा धिलो चाड़ परिश्टिती जन्यत अवठ्यारों मा धिलो चाड़ उसले अवस्षने गरनेचा तर जो मात्र मानाव को शुरूप पाउनों को लागी योग्य भायर आए उनिहर को चेतन निवनता लाई आज विशेश संगत जोड़ दिए चेतन निवनता ले कम से कम इस जन्ममा मा मानाव को शुरूप पाईयों यहां भंदा तल्लो चेतन इस्थरको मा जाननों परेना यो नई सबय भंदा ठोलो सफलता हो यहां भंदा ठोलो सफलता अरु के होना सक्छ अब उसले आपनों योग्यता बना होना सक्छ आपनों यो जान्ममा भंदा पहिलो जान्मा को चेतन इस्तिती जेशुके होश यो छोड़े दिए अब इसलाई दोस दिना पाईने छाईना मानाव को शुरूप नहीं उसले पा आएको छो अब विवा अवस्थामा आएको छो तो संपूर जवाफ देही उच्छ अब उसले कमाउने हो आपनों योग्यता अब उसले बनाउने हो आपनों योग्यता अब उसको चितं इसले हासिल गर्ने हो अब मानावको लक्षे समाउप पुग्ने हो यो आजको भंदा यो जणमको भंदा हो हीलो जणमको चितं इसले लाए लुए रा यहां दोस दिना पाइने छाईना जिम्यवार हीन बन्न पाएने छाई ना तुत आपनो फुर्वत जन्म को फ़ल हो एस माथी जिम्यवार हीन बन्न गलत सावित हुँँशे अतह जुन्सुके चेतनिस्तर माभव मानव को शुरूप छाई तो उस सुज्यम्यवार चा सुज्यम्यवार बन्न नहीं पाने छे अब सुज्यम्यवार पन्न येस इवा अवस्थाको मख्ये बोध गाम पाने सबाई भंदा महत्तोफों विशय यो होकि उसले यो इवा अवस्थामा जिम्यवारी बोध गरूप पाच जिम्यवारी बोध एसो तक जिसुके को हुष बाहरी भावतिक गुजरा को जिम्यवारी बोध हुष या आपनो लक्षे को बोध हुष या जिसुके जिम्यवारी बोध कानवर अब मौध जिम्यवार छुः एसो मेरो जिबन मेरो हात माचा हुष अब यो जिबन के हो मह को हुष यो बडिक जिमेवारी को आयाम ग्रार को वेवारेक जिमेवारी को आयाम अब मा बांसनु छाई एस परकिप्टिको माहोल मा मा बांसनु छाई एस बांसनु को लागी माईले जे गर्णु पर छाई यो परिस्थित जनित वा हमरो जिबन यापन जनित भय रारको अरको जिमेवारी हो बडिक जिमेवारी मा को हूँ मा कीना जनमे मा कीना आये यो सरूप मलाई कीना मानिस भंदक तल्लो चेतन इस्तर मा कीना भय ना मा यो उचाई मा कीना आये फ्रिक स्वार काको बडिक देखी मा मानाव सम्मख उचाई यो जय विकता की हो युँ जगत के हो युँ जिबन के हो युँ स्वास परश्वास युँ चल रअ चल जई विक्ता को यु विकास यु क्यो यह रहस्य साइद को जिमिवारी बोध आपनो जिबन को लख्षे को चेतन बाउदिक्ता को जिमिवारी अर्थात जिग्यांसा रहस्य को द्वार खुलन पर रहस्य को द्वार खुली ओ जिग्यांसा को द्वार यहां खुली ओ तवुँ सेतन बाउदिक्ता क्वारी हमीं इंद्रिय गद्ध रूप माँ छों इसको रहस्य रईयो पर किर्थी मां बाहिरी रूपले जीवनियापन यो जय बित्ता मां यो माथिल यो सरूप यो बिचित्रता यो जय जगत्त और विचित्रता ईयो भीत्र रभ बाहिर धुवे हित्यों को द्वार को नुपले दुवे हित्यों को दैत्तों बोद्थ नुपले जिम्मेवारी बोद्थ होनों करो तव युवा को लागी, लाइट उ युवा भयो अब अब या मुल्भुत दुई योटा विशेला जोरने चु आजा इस्तो तो धेरे विशेला जोरने पाने चा मुल्भुत विशेला जोरने चु उसले आपनो एस जन्मको लगछे एस जन्मको कारण पतलागाउना आखोलाइट देखनु परियो ममा के कमी छो प्रो ममा के छेमता छो इद्वीकुरा देख्यो तो सब धोक देख्यो अरुक के हे देखनु परियो एस इवा अवस्थामा जबव आयो तो उसले तुई उटा अखा क्लोस आफोमा के कमी छो जुन आपनो जन्मको कारण पने रायो रा आफोमा हुन छेमता छ जे छेमता छ जसले यो जन्म लाई लक्षे सम्म लेर ज्यानको लाईगी एक साधन बन्नसकोश एवड़ा आपनो बेगले शुरूब को पहिजान बन्नसकोश आपनो बेगतित्तो को पन परकेलती परविरती गोम भर्मा एस अनुसार को जुन छेमता छ यो छेमता यो यो योग्यता लाई देखनु पर आपो जन्मीनु पर्मे कारण लेर आयको पुरवा जन्मको असच्छेमता आपनो कमी आपनो कमजोरी की हो यो पहिजान गन पर इद्धुई कुरा हेती इस पस्टरसंग अध्येन गन परो यो आजको सिच्छा मा हमिलो देटाउने छाईनु यो आजको सिच्छा ले यो पुरा देखाउने छाईना यो आजको सिच्छा मा समय दियको छाईना अतहा यो बेक्ति गत्त रोप मा उसलो बोद गन पने छाई बेक्ति गत्त रोप मा उठाउनु पने छा यो आजको सब्धेता को सिच्छा ले बादो देखाउना यो पुईन यो छाईन इसको पनिफ़ी गर्म यो भुनु पार्च अब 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 अहीले बनाऊने यो आखनी ठाउमाच तर जिबन द आयो जिबन द हातमा छ अब इस जिबन लाए आपुले भोगनी छ जेवनी छ लग्से सम्मान लेर जानी छ अब दोस परिस्थिति लाए दुणी छाई अब दोस तेहिए बेक्ति लीबन लेशा अब जवाप तेहिए परिस्थिति होई ना, समार्ज होई ना, राज़े होई ना, जनमाउने आमा बाभु कारण होई ना, आनुबंशिकी ता होई ना, कही पनी खोई ना, अब उत पून बनना सक्छाँ पून ताको लागी नाई पून अब तो पून तालाई बोध गण करे। दैल्टो बोध गण करे। मा पून अम नको लाकी नए, पून नहीं छो। एडि में अपून छो। जन्म के काराण बनिऊ। तो काराण की हो। निरे अपून ताक की हो। मेर अयोग गिता की हो मानिस शाय सोर बीज भेड की हो इस सुरिय अवस्था को मानव को सर्वत्च उचाय यो की हो मात्र मानव को अवस्था की हो मानिस बनसपती देखियु मानव समक चेतन इस्थिती उज्जहा पनी रहन सक्छा तो आपनो चेतन इस्थिती कहाचा कुन नियुनता माचा एसमा आपनो चेतन छेमता आपनों चेतन इस्थित एसलाइब देखियु मानव जिबन लाइब बोध परन जिबन को अबब बागी भोग जन छे यो स्वैचे कुन परचा यो स्वतंत्र होन परचा यो मक्ता कुन परचा यो मक्ती को लाइब अब उमक्ती को लाइब शतंत्रसत्ता को लाइब स्वैम को स्वैचे को यो स्वैम को स्वैचे को देखाउं इसमा आपनो शासकत आपनो शासन बनावन चा बाहरी रुख्यु अपूर जैबिक्ता लाइब संचालन गणुछ जैबिक्ता को मालिक बननुछ जो आपन्दा नियुम नचे तन्य स्थर्मा चा उसको मालिक हो नभी संबेदना को उचाय कि हो तो उचाय सहित खुलनुछ अब इस बेक्ति बेक्तित्तो सम्मा जाने चा जीबन फॉलनुछ या तो फॉलनुछ या तो फॉल सबैले उपयोगाने चा यह एक बोड हो इसके लाक्षे फॉल हो यह एक बेक्ति हो इसके लाक्षे बेक्तित्तो हो इस बेक्तित्तो हो इस बेक्तित्तो हो इस बेक्तित्तो युवा पुझ्जी मेवारी बोधिकरूं मज़े दुई कुरा बताएं अपनों कमी रापनों छे मता एचरी देखां। युवा अवस्थामा उसलिए डाइतो बोधिकरूं पने इस्त्री रापनों पुरूस। रो आपनों अर्पको आधा अंग, आधा शरी उसको चेतन इस्तरपनी आपनों समान हुनुपर्च। एसको खोजी। एसको लागी आपनों सैदान्तिक दस्ताबेज तयार गरनों। युवा अवस्ताको सबैभुंदा महत्तो पून पुरा। आपको इस्त्री हो या आपको पुरूस हो। त आपनों आधा शरीर तो अलग छा। अब तेस आधा शरीर अलग छा। तेस आधा शरीर लाई एस इस शरीर मान जोडनी छा। या सहयात्री बन छा। तत्यों आधा शरीर कुपने आपने चेतन मिस्तर छा। अब उसको चेतन मिस्तर उसको सैधांतिक दस्ताबेज। उसको पन, परकृति, परविर्ति, गोर्धर्म। एस अनुशार को उसको अलग गयी शरीर सम्रचना छा। इस दुई शरीर सम्रचना एक सहयात्रामा जिवन को गुजरा गर्न छा। तत्यों उसको बहिरी सुरूप एसले अर्थ राकदाईना हामिले आजा। रूप रंगलाई हेने कर्छू। एसको अर्थ शायना दुई सुरूप शन बाहिर इस्त्रिया प्रूप अब चनोट युह। अब इद्वी पीच को सभंध युह। इद्वी बीच को योग युह। अब जिबन को सहयात्रा को लागी उनिहर को चेतन इस्तर को मिलन। चेतन इस्तर को आधार जुन पन प्रकिर्टी प्रविट्टी गुनधर्मा आधिले तय गरे को छो इस तय लाई मिलन गर्नको लागी। खोजी पहिला आपनो चेतन इस्तर को दस्ताबेज आपनो सईदान तीकता। आपनो पन प्रकिर्टी प्रविड्टी गुनधर्मा अनुसार को आपनो स्वैच्छा चारेता। आपनो स्वैच्छेक सत्तामा जुन स्वैधान तीकता बनने छो मन संग विचार संग। इस मंद्र विचार को आधार बनाए रा मंद्र विचार को पानामा उतारिये को। आपनो चेतन इस्तर को इस्तिती संग मेल खाने और को आपको इस्त्री हो ता पुरुष आपको पुरुष हो ता इस्त्री उसको खोज। यही पाना अनसार को मेरी यो सबई भंदा महत्त पोना धेरे महत्त पोना एती हमिले ठीक संग यसी युवा काल को आधार लाई ठीक संग निर्मान गरन सक्यों। तो जीपन बोने होँ आजो को लाई यहतीने